हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।
नमस्कार, क्विक न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है तापमान संवेदी जीवों और पौधों में CRISPR जीन एडिटिंग संभव। भारतीय वैज्ञानिकों ने एक परीक्षण के दौरान पाया कि Cas9 enzyme DNA को बहुत कम तापमान पर बांध और काट सकता है। Cas9 enzyme एक आणविक कैंची के एक युग्म के रूप में कार्य करता है जो जीनोम में एक विशिष्ट स्थान पर DNA के दो स्ट्रैंड को काटने और जोड़ने में उपयोग किया जाता है। CRISPR जीन एडिटिंग तकनीक को 2020 में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। जीन एडिटिंग या जीनोम एडिटिंग प्रौद्योगिकियों का एक सेट है जो वैज्ञानिकों को किसी जीव के DNA को बदलने की क्षमता उपलब्ध कराता है। ये प्रौद्योगिकियां जीनोम में विशेष स्थानों पर आनुवंशिक सामग्री को जोड़ने, हटाने या बदलने में सहायक होती हैं। एडिटिंग की प्रकृति के आधार पर संपूर्ण जीनोम एडिटिंग प्रक्रिया को तीन श्रेणियों में बांटा गया है। एस डी एन यानी site directed nuclease one, S D N two और S D N three. CRISPR Cas nine यानी कि clustered regularly interspaced short palindromic repeats bacteria जैसे प्रोकैरियोटिक जीवों के जीनोम में पाए जाने वाले छोटे DNA सीक्वेंस होते हैं। वैज्ञानिकों ने अपने इस परीक्षण में पाया कि 40 डिग्री से कम तापमान पर Cas9 enzyme का उपयोग तापमान संवेदी जीवों, पौधों या फसल की किस्मों में जीन को एडिट करने में किया जा सकता है। CRISPR Cas9 तकनीक का उपयोग पहले भी कई उद्देश्यों के लिए सफलतापूर्वक किया गया है। इसमें CRISPR Cas9 तकनीक का उपयोग रोग प्रक्रियाओं और उनके संभावित उपचारों के बारे में ज्ञान को बढ़ाने के लिए जीन के फंक्शन को समझना और कृषि संबंधित रोगों का समाधान ढूंढना भी शामिल था। आनुवंशिक रूप से संशोधित यानी जीएम फसलों को तैयार करने में इसी तकनीक का इस्तेमाल होता है। हालांकि आनुवंशिक रूप से संशोधित जीवों, पौधों और फसलों का नैतिकता, जैव सुरक्षा और पर्यावरण की दृष्टि से हमेशा विरोध होता रहा है।